आया, सोचना, बहुत अच्छा डीप कनेक्शन है, तो जिसमें बावा ने कहां है, कि बच्चे, एक तो सत्यूग में दिपावली तो होगी नहीं, क्यूंकि नहीं होगी सत्यूग में दिपावली? सत्यूग में दिपावली नहीं होगी, क्यूंकि बावा ने कहां, क्यूंकि स्वयम लक्ष्मी वहां विराजमान है, तो पूजा किसके करेंगे? एविल डे हां दिवाली है, और दूसरा विशेश कह रहे हैं कि बच्चे, अभी तुमको बली चड़ना है, कोई शौक नहीं रखना है, शौक रखना माना हम मरे नहीं है, जहां मरने वाला सीन भी होता है, ख़बर भी हो जाती है, तो उस समय के लिए, उस मोमेंट के लिए शौक खतम हो जाते हैं, जो शगून है, उसके हिसाब से कुछ करना है, वो एक अलग बात है, लेकिन शौक रखना, यह हम बच्चे नहीं कर सकते हैं, तो देख बाबा के शब्दों में सुनते हैं, बाईस दस, बाईस मीठे बच्चे, अभी तुमें दिव्यत रिष्टी मि है, तुम जानते हो, यह पुरानी दुनिया खतम होनी है, इसलिए इससे ममत्व मिटा देना है, पूरा पूरा बली चड़ना है, अच्छा, प्रश्न है, जो अविनाशी बाप पर पूरा बली चड़े होए बच्चे है, उनकी निशानी क्या होगे, जो अविनाशी बाप पर बली चड़े होए बच्चे है, उनकी निशानी क्या होगे, अब यह फेस्टीवल से कनेक्शन में बोलना है, अगर हम बच्चे बली चड़ गए है तो क्या निशानी होगे? है कोई निशानी? बली चड़ने वाले बच्चे? सेवा करेंगे अच्छा हाँ फेस्टिवल से कनेक्शन हिंट दिया है कन्वेंशनल देवाली नहीं मनाएंगे कन्वेंशनल जो लॉकिक में मनती है उस तरह से अच्छा उस पर क्या नहीं करेंगे नहीं मनाने का मतलब क्या है? आमें गनेश कि पुजा नहीं करेंगे बाकी लाइटमिंग तो दिया तो जलाएंगे अंदर का भी जलाएंगे बाहर लोगा उन दिद्धकर आवाल झियां लीदी wife ऑपना पैशा आदी फालतू खड़्या नहीं करेंगे keyword the देदी अपने यहां पर भी पटाके तो जलाते हैं, विशेशकर भाई जहां होते हैं समर्पित्थ, उनमें थोड़ा ज्यादा योमांगुट सा होता है, और कुछ ने तो वो स्चुरन्स ही ले आते हैं, कभी-कभी सेंट्रों पर, देखर जाते हैं, अभी तो वैसे भी अब तो वैसे भी वो समय डिफरेंट होगे, अब तो वे लोकल में भी नहीं होता है, भक्ती मार्ग में, देखो बाबा के देख, तो पैसा फाल तु खर्चने करेंगे, भक्ती मार्ग में दिपावलियादी पर कितना बारूद जलाते हैं, अल्पकाल की खुशी मनाते हैं, तुम जानते हो यह सब है, वेस्ट ओफ टाइम, और क्या है, वेस्ट ओफ मनी और वेस्ट ओफ एनरजी, नहीं तीनो वेस्ट है, यहां तुम ऐसी खुशिया नहीं मनाने हैं, कोई खुशी का इजहार ही पटाके की रूप में किया जा रहा है, क्योंकि तुम तो, क्यों हम खुशिया नहीं मनाएंगे, तुम तो वनवास में हो, तुमें इन काटों की दुनिया से फूलों की दुनिया में जाना है, अच्छा गीत है तुम्हें पाके हमने जहां पा लिया ओम शान्ति मिठे मिठे बच्चों ने गीत का अर्थ समझा अब तुम बच्चों ने बाप को पाया है तुमको बाप मदद देते हैं पाठ विकारों को जीतने की अर्थत माया पर जीत पहन जगत जीत बनने की जगत सारी दुनिया को कहां चाता है बचे जानते हैं हम सारे जगत के मालिक बनने वाले है सारे जगत के मालिक मालिक कब बनेंगे परसुताना बाबा की मूरली में बाबा कल भी था कौनसी सौगात लेकर आये है मालिक वो भी स्वर का और वो भी पूरी दुनिया का और वो भी फॉर्थी ब्यूटिफुल वर्ल्ड का तो बाबा कहते हैं तो हम सारे जगत के मालिक बनने वाले हैं अच्छा मालिक कब बनेंगे जब रावन राज्ये पर रावन राज्ये पूरा हो जाएगा रावन को वर्षवर्ष जलाते हैं क्योंकि रावन को वर्षवर्ष क्यों जलाते हैं क्यों कि जलाई नहीं है उसको कोशिश ही करते रहते हैं कि जल जाए जल जाए एक एक करके निकलते वापस आता है क्योंकि संगम युक पर बाप आकर आत्मा का दिवा जगाए का मालिक बनाते हैं, संगम युक पर आते हैं बाबा, तो इसलिए दुनिया में फिर हर वर्ष का कंसेप्ट हो गया, दशरे के बाद हर संगम पर परमात्मा आकर दीपक जलाते हैं, तो उन्होंने फिर हर वर्ष कर दिया, वर्ष वर्ष, आचा, दशरे के बाद दिपावली के दिन, क्या करते देखो, दशरे के बाद दिपावली के दिन मनुश्य बहुत अच्छी चे कपड़े पहनते, अक्सर करके लक्षमी नारेन, रादे कृष्णा और देवियों के मंदिर में जाते, नई कपड़े पहन कर, मंदिर में जाने के परता में ना हम क्या करते फिर उन्हों नई कपड़े पहनकर मंदिर में जाते ह। हम ब्रामन बच्चे क्या करते है कै किं मतलब हमेश् Menu य। तब बाबा के बच्चे सुवे हो खर आते ही है वह दिवाली का कि फिर बाबा के घर नए कपड़े पहां कर पहहला दीपक जलाते। बरूटरी नई कपड़े पहनो दुनिया में मंदिर में जाते हैं या छेंटर पर आते हैं। फिर पर्प्रेस फैमिली सैत के सुह आथे है उस दिन बाबा के घर। दीपक जिलाने स स्वह साथे है रात का रखते ही हम दीपक लाय्टींग सरीमनी कि सब्सक्राइब कर दो वह तो हो गया, वह तो है, बाट एक होता है ना, ड्रेस पैन के मंदिर में जाना है, तो यहाँ, कई बाबा मतलब है, वो होता ही है, वो ओपन रखते हैं, तो विशक, परिवार सहीता है, हाँ, युगल के साथ आते हैं सबी, हाँ, हमेशा आते हैं, नहीं नहीं, तो यहीं तुम्हें कहा रही हूं बावा के भीचे, हमेशे यह आते हैं इस बार भी आना, नहीं-नहीं कपड़े पहन किया रात को, बावा कहते हैं अच्छा, लेकिन हम लोग कैसे पहनते हैं, अकसर करके, कलड़ कलड़ शाम को कलड़ सब अलावड़ है उस समय तो सत्यू का सीन काला थोड़ी पहनते है उस दिन रेड कलर पहनते है यलो कलर है यह ब्राइट कलर होता है कि देशरे हां बलकि यूगल के साथ आओ शाम को यूगल के साथ आओ सुबह तो उन लोग नहीं आ सकते ना आपको आप भी वह दो धाई गंटे बैट नहीं सकेंगे कि देशरे के बाद दिवाली के दिन मनुषे बहुत अच्छे चे कपड पैंते है फिर अक्सर करने ले कि लग्श न, लख्षमि का नरान वे तो गुप्त है रावन पर जीत पाते हैं तो तुम्हारी आधा कल्ब के लिए खुशिया कायम हो जाती है देखो देविया नवरात्रों के देविया और दिपावली के देवियों में क्यांदर है बता bugün इस तरह बढ़ो पींख इस तरह बढ़ो न जो डेवियां हैं जो दोबहार हो टाए पहले तो व्टेस ले रही है अपने में भर रही है और अभी यह कि उन्हों ने वीजय प्राप्त कर ली पूरे अर्म शत्र से सारे विकारों को असुनों को समाप्त कर दिया तो वो प्रप्रेशन पीरियड है और यह रियल वार के बाद की जीत वाला है वो संगम का है और यह सद्जू का है पंतर यह एक्यूरेट एक्यूरेट परफेक्ट आंसर नवरात्रा के देवी एक्यूरेट परफेक्ट आंसर है नवरात्री की देविया जो भी है, इंक्लूडिंग लक्ष्मी, उनको हमेशा लक्ष्मी जी का तो नहीं बताते हैं, लेकिन उनको अश्त्र शस्त्र बताते हैं, और जो सत्युकी दिपावली की देविया है, उनमें कोई अश्त्र शस्त्र नहीं, वो हाँ, देने वाला दाता शुरूप शुरूप सीता जी ऊठर मपकोरण में जो को वाली लख्श्मी नहीं जी प्रम ज्म nos लिकत में तो उसका अदल्व देने का स्वरूप है वर्दानी त्यूपेर जो पिन था अहीं आश्च्छ श्च्छ किसमें नवरात्रे में होते है वो तो नवरात्रे के बात है तो पहले लडाया हो जाती है हां वो तो फिर हां इसलिए वो तो connection है यह हां है महलक्षमि का स्वरूप मतलब दोनों यूगल स्वरूप है ग्रहस्त सिस्टम का सूचक है वहां से आज़र्ष ग्रहस्त सिस्टम की शुरूआत हुई संसार में इसलिए Lakshminasन को महलक्षमि की पूजा कि जाती है हरा हरु कि धाल हम अकेले होता है ौर्ए मे सारी अकमारी स्वरूप था- स्भॉन बाund विसक्ति-ने बिधाज अवे लख मिनारायन टिये से जाते हैं अद्exc अब सत्युकी देविया बन रहे हैं, तो अभी तुम खुशिया नहीं मनाएंगे, यह कोई दीपमाला थोड़ी है, क्योंकि यह तो आज दीवे जलाते, कल बुझ जाते हैं, वास्तों में देवियों की हाथ में कोई अस्त्र शस्त्र है नहीं, वे तो गुप्त है, दशरा भी हरवर्ष मनाते रहते, तुम ब्रामन कोई अपने घरों में क्या नहीं करते हैं? मनुष्व नहीं जानते हैं की दीपमाला दशदा क्या है? वो तो देखो बाबा कहते हैं वैसे फिजीकल हमें यह कोई जरूत नहीं है वो तो श्रगुन के हिसाब से जो लोग जो सिस्टम है सोशल सिस्टम है उसके एकोडिंग करें वो तो अलग बात है पर ऐसा चाहमारा कोई इस तरह से शौक नहीं है तो तुम ब्राह्मन को एक हो इस दीपक जलाने वाला भी खौबी होती है कईयों में कि दीपक वह एक अच्छा खुशी का है कि उनका सारा वहीं का अटेंशन रहता है कि वह किसी में दीपक उन दिनों तो वह होता था ना गिया गिया दि लगाना कि कम न हो जाए डालते रहते थे अभी अभी तो वह मों क्या गए है इतना मतला अटेंशन देने के जुरुत नहीं है तो दीपक आदी जलाना यह सब भक्ति मार गया नहीं दीपक जलाए तो मारा तो फिर एक्टिविटी खतम हो जाएगी नहीं दिया जलाने में कोई नुकसान नहीं है पर जैसे अब हम में हम दिया जलाते हैं पर अब गनेश जी लक्षमी जी की फोटो भी गाएब होगी यह चांदी के रुपएद होते थे वो सब उस फिलिंग से नहीं करते हैं बाकी दिया जलाना वो एक नौम है वो एक शगुन है चलो वो तो कर लो तो बाबा क्याते दीपक आदी जगा न नया होता है तो नए कपड़े नहीं पैनो ठीक है बारुद नहीं जलाओ और फटा के और और क्या नहीं करो क्या नहीं करो दिपक भी नहीं जलाओ कितना खर्चा कम हो जाएगा हां जी हां कोज भी ने खर्चा बहुत कम अ हां है यह ठीक है एक से एक अंसर आहर नहीं कहां कि शिव जयन्ती पर करो ये सब डिवाली पर मत करो तो वेस्ट आफ टाइम वेस्ट आफ मनी तो यह सब भक्तिमार में बप्तिमार में कितने पैसे वेस्ट करते उस दिन time waste of money waste of energy करते रहते यह है forest of thorns काटो का जंगल अब सब जंगली बन गए तुम भी पहले ऐसे थे कुछ भी नहीं समझते थे सत्यूग में फजूल खर्चा क्या करेंगे खर्चा नहीं करेंगे यहाँ तो फजूल खर्चा बहुत है मतलब पहले खर्चा करो फिर बाद में कच्रा हो जाए फिर शरीर खराब हो जाए environment खराब हो जाए कितना था ना वो तो इतनी awareness आ गई है आज कर तो वेज तुम भी पहले ऐसे ही थे कुछ भी नहीं समझते थे सत्यूग में फजूल खर्चा नहीं करेंगे दान पुन्य करने से भी अल्पकाल का फल मिलता है तुम जानते हो हम हम दान पुन्य करते हैं हम अविनाशी बाप पर बली चड़े हैं तो हमारा सब कुछ अविनाशी बन जाता है विनाशी वाला ने दान पुन्य भी अविनाशी 21 जनम कहा, दान भी करते हैं, पुन्य भी करते हैं, पुन्य कमाते हैं, दान मतलब देना, पुन्य मतलब कमाना, तो देंगे तो फिर कमाई होगी, इसलिए दान पुन्य पहरे, पुन्य दान नहीं बोलते हैं, दान पुन्य बोलते हैं, तो दान पुन्य करने से अलकाल का फल मि पुराना शरीर छोड़नाया ले लेते तुम बच्चों ने मोहजीत राजा की कथा तो सुनी है यह कहानी सत्यू के लिए नहीं है यहां अकाली मृत तो नहीं होता यह सर्फ मिसाल देने के लिए कहानी बनाई है कि उसमें सब नश्ट मोह, मोहजीत रहते हैं शरीर सहित पुरा नई कपड़े में पुराने में ममत होता है क्या इसको बेहत का सन्यास कहां जाता है सिर्फ बाबा यह नहीं कहते वैसे पुराने में ममत होता है घर भी पुराना होता है, old memories होती है, पुरानी कुछ चीजे होती है, ममत होता है ना, पर वो interest नहीं होता है, वो एक museum के लिए रखा जाता है, कुछ यादगार है, अब कोई पहनना उसको, वो तो नहीं होता है ना, पुरानी वो कपड़े पहनो, सिर्फ बाबा यह नहीं कहते क कि देह से ममत मिटाओ, परंतु जो भी इन आखों से देखते हो, सब को भूलो, क्योंकि अब दिव्य द्रश्टी मिली है, कि सब खत्म होना है, पुरानी दुनिया विनाश होई पड़िये, और नया विश्व बनेगा, शिवाबाम को राज्ये देते है, शिवाबा का नाम स देव शिव है, क्योंकि उनको अपना शरीर तो है नहीं, ब्रह्मा विश्णु शंकरगोपी अपना शरीर है, वह है उपर, अमर नात अमर बनाने की कथा सुनाते हैं, अमर लोक में ले जाने के लिए, तुम बच्चे भी फूल बन रहे हो, काटो को फूल बनाने में मेहनत लगती है, यहां तो सब काटे हैं, एक दूसरे को काटा लगाते रहते हैं, बात मत पूछो, तो बाब कहते हैं, तुम्हें अब किसी को काटा नहीं लगाना है, काम कटारी है, नहीं चलाना है, काम को केवल काटा ही बाबा नहीं कहते हैं, तो सारी विकार काटे हैं, काटार काम कटारी की बोला दूसरों को भी काट देता है तो काटा तो खुद के लिए न में छोटा टम थे काटा है जोटा है कटारी काम मो कटारी नहीं बोला लोब कटारी नहीं बोला काम कटारी क्योंकि थे दूसरों की भी तो शक्ति कम कर देता है न तो शिवाबा का नाम सदेव शिव है, तो काटो को फूल बनाने के लिए, तो एक दूसरी को यहां तो काटे लगाते रहते, काम कटारी नहीं चलाना है, यह काम की हिंसा आदी मध्य अंध दुख देती है, वैसे तो किसको मारा जाने से, मारो तो जान से खत्म हो जाते, यहां तो जनम जन्मानतर दुखी होते रहते, बाप कहते, अभी तुम्हें काम कटारी नहीं चलाने है, दुख्य होते रहते, यह काम की हिंसा आदी अंध दुख देती है, यहां तो जन्म, जन्मांतर दुखी होते रहते, अभी तुम दशरा मना रहे हो, फुर दिपावली हो जाती, सत्यूग में दिपावली नहीं मनाएंगे, क्यों कि वहां लक्ष में स्वयम राज्ये करती है, फिर उसकी बैट पुजा नहीं करेंगे, क्या वो समय होगा, जिस्ट देखो इमाजन, इंटरनेशनल योगा डे और योगा का आनन्द, वो तो योगा का आनन्द, सेलिब्रेट करने के लिए वो एक दिन है, वो है, तो ऐसा नहीं कि उस दिन कोई दिवाली कहां जाएगा, और तो कोई इत्योहार है नहीं, सेलिब्रेशन होगा, वो तो नैच्रल है न, गोई इवेंट होगा तो उतना तो, मनाएंगे तो सही न, सेलिब्रेशन तो होगई, तो तुम बच्चे जानते हो, तुम बच्चे हो, रूप बसंत, बाप कहते हैं, मैंने भी शरीधारन किया है, पुरण तो मेरा धारन करने का तरीका अलग है, अभी हमको, मनुष्य जो मंदिरों में रहते हैं, वो देवताओ की बाइग्राफि को भी नहीं जानते, फिसे कितनी बड़ी बाइग्राफि है, कि लक्ष्मी जी कौन है, कहां राज्य करती है, नो पूजाव लक्षमि और चार भूजाव लक्षमी में क्या फर्रक है زज आज डिसकस के अनवरात्रे तो कितने बड़ी बाविवक को तुछ जानती है नहीं जैसे मेरे बारे में कुछ को पता ही नहीं है और खाली ऐसे मानते हैं यह पता भी नहीं कि यह जीके में रहते हैं यहां कुछ भी नहीं पता मानते हैं तो वो तो फिर एक अधुरा तो अभी हमको दिपावली की खुशी नहीं होती होगी खुशी वैसे आजकल तो वो दिवाली तो एक ट्रैफिक जैमी होगा है मतलब एक खुशी वाला वो वाली फिलिंग बाइदर मतलब जब तक वहां पहुंच हो तब तक इन इतना इरिटेश्ट हो जाते हैं संकल्पों में तो वो खुशी कहते दिवाली देना है मतलब खुशिया देनी है पर क्या लेकर जा रहे हैं साथ में तो बाबा यह कहते हैं तो अभी हमको दिवाली की खुशी नहीं होती है क्यों क्यों कि हम वनवास में हैं हम पीयर घर से ससुराल घर जाते हैं अभी कौन सी जगा है मेंना अभीर में ना ससुराल है सत्यों बाबा नी कहला भीजा था अच्छे एक सो आठ चत्ति वाला कपडा पहने तो देवीमान टूट जाए मम्मा ने पहना, बाबा ने भी पहना, कुछ-कुछ दादियों ने पहना, 108 चत्तियों वाला कपड़ा, तो इससे देवी मान तूट जाए, मतलब इस तरह चत्तियों वाला कपड़ा पहनते थे बाब, मोटा-मोटा, हाँ, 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 कहने का भाव है, सिम्बॉलिक है, कि ऐसे अगर थोड़ा बहुत फट जाए कपड़ा, तो सिल्के पहनते जाओ, इस समय, हाँ, आजकल तो वो फटे कपड़े ही आ रहे हैं, इस समय तुम काटों की दुनिया से फूलों की दुनिया में जा रहे हो, मतलब ये भाव है, इस तरह देह अभिमान नहीं होना जी, मैं क्यो ऐसा पहन हो, एक्चुली हम कॉंशिस होते हैं, तो दूसरे भी कॉंशिस होते हैं, ये कहने का भाव है कि वेस्ट नहीं, लास्ट दम तक उसको यूज करो, तो बाबा कहते हैं, कहते हैं, पढ़ेंगे, लिखेंगे, तो होंगे नवाब, बाब कहते हैं, मैं तुमको नर्से नारायन बनाता हूँ, तो पुर्शार्त उच करना है न, जब मैं पढ़ाता हूँ, तो क्यों पद खराब करते हो, मैं खुद पढ़ाते आया हूँ, वह दिनाइस्टी में आएंगे ने देखो कल एक विशेश और ड्रामा आए है यह वाला बाबा की आज की मुल्ली क्या कोड़ी तुम जानते हैं हम पढ़ते हैं स्वर्गवासी बनने के लिए लोग समझते हैं मनुष्य मरते हैं तो स्वर्गवासी होते हैं तुम जानते हो कि बाबा याकर स्वर्ग में ले जाते हैं और रावन फिर नरकवासी बना देते हैं मनुश्य कहते हिंदू चीनी भाई-भाई अच्छा फिर एक दो को दुख देते रहते हैं तुम जानते हो मात पिता से सुख घनेरे मिल रहे हैं फिर दिरे दिरे कला कम होती जाती है, कहते हैं चड़ती कला सर्व का भला, तो अभी सब का भला होता है, कोई नरक से निकल स्वर्गवासी बनते, कोई शांती धाम निवासी बनते, तो भला हो गया ना, चड़ती कला तेरे भाने सर्व का बना तो हम आत्माई चड़ रही है इसके कारण विनाश हो रहा है उसके बाद सत्यूग आएगा और विनाश के बाद सारी आत्माई परमधा में जाईत तो किसी के शांती धाम में जाने का भला हो रहा है किसी का सत्यूग में जाने का भला हो रहा है, तो अभी सब का भला होता है, कोई नरक से निकल स्वर्गवासी बनते, कोई शांती धाम निवासी बनते तो भला हो गया ना, सत्यूग में दुख देने वाली चीज होती नहीं है, बड़े आद्मियों का फरनीचर भी बड़िया ह होता है वहां दुखदाई जानवरादी होते नहीं क्योंकि फरनीचर अच्छा चाहिए उसको हेविन कहा जाता है अल्ला अवल दिन का खेल है ठका करने से राजाई मिलती है तो अल्ला बाप अवल दिन अर्था आदी सनातन देवी देवता धरम की कि स्थापना करते हैं तो ब मिलता है तो अवल दिन यह तो खेल नाम बोल दिया लेकरन अवल मतलब अवल लंबर बेस्ट, विपेस्ट, तो अवल दिन अस्ट औरल्लर के कि एस्टेव्लिश्मेंट अल्लह करते हैं तो इसको बूते हैं है यह उर्धू विड़ का अलष्ट, पैष अवल अवल बाप अवल दिन अर्थात आदी सनातन देवी देवता धरम स्थापन करते हैं, अवल नमबर का धरम, फॉस्ट नमबर का धरम, तो बाप सेकेंड में वेकुंट का मालिक बना देते हैं, बाप अवल दिन का साक्षातकार कराते हैं, ऐसे नहीं बच्चे के साक्षातकार में जाए, य बाबा मुझे थोड़ा साक्षातकार कराओं बाबा ने का ध्यानी से ग्यानी मुझे प्रीय है ध्यान में माया प्रवेश करती है ग्यान में माया नहीं आती तो जो नौदा भक्ति करते हैं उनको बाब साक्षातकार करते हैं यहां कोई नौदा भक्ति नहीं की जाती है यह दिखा वो दिखा यह आदत पड़ गई तो पड़ाई नहीं पड़ सकते खेलने पिलने की आदत ना ध्यान में जाना मतलब एंटरटेन्मेंट है ठीक है बाबा दिखाता है लेकिन आश नहीं हो बाबा इसलिए कहते ध्यानी से ज्ञानी मुझे प्रिय है शुरू में कितन ध्यान के प्रोग्राम ले आते थे परन्तु आज है नहीं ज्यानी तु आत्मा को क्या फरक है ध्यान में जाने वाले आज ही नहीं इतना जिनको साक्षातकार होता थे ज्यानी तु आत्मा को ज्यानी आत्मा अर्थत समझ जिनकी ज्यान समझ की चक्षु ओपन है वो हर बात में ज्ञान की द्रश्टी से देखते हैं ध्यानी आत्मा ज्ञान की द्रश्टी से देखने ही पाते हैं तो ज्ञानी तो आत्मा को किसी बात में संशे नहीं आता है संशे आया, पड़ाई छोड़ी, गोया बाप को छोड़ा अब सुर्यवन्शी देवी देवताओ की राजधानी स्थापन हो रही है और और धरम स्थापक कोई राजधानी स्थापन नहीं करते वो क्या करते, और धरम स्थापक वो तो जब धरम की वृद्धी हो जाती है, तब राजय चलती है धरम राज्य बाद में बनता है, पेले तो धरम ही होता है जैसे भी जो वहां का, क्रिश्ट्यन का तो जो क्रिश्ट्ट्यन फॉलो करते हैं तो क्रिश्ट्ट्री democracy हो गई है तो बाद में राजाई होती है वो तो जब धरम की व्रद्धी हो जाती है तब राजाई चलती है तो तुम अब विश्व का मालिक बन रहे हो और हम में धरम और राज्य तोनों स्थापन करें तो धरम और राज्य स्थापन करने का मतलब क्या हुआ धरम और राज्य वो तो केवल धरम स्थापन करते हैं राजाई बाद में होते हैं धरम अर्थात धारनाई सारी disciplines मरियादाई वो है धरम और राज्य अर्थात राजधानी जिसमें सब स्टेटस होते हैं तो धरम जिनकी धारनाई जैसी होगी तो उनको राज्य में वैसी स्टेटस मिलेगी तो राजधानी हो रही है राज्य नहीं हो रहा है राज्य स्था बाबा मेशा कहते हैं बचे यहां धरम जब भी कोई किसी की कंप्लेन लेकर आता है कि अरे यह ब्राम्मन इतना पुराना ऐ हिसा होता है तो बाबा क्या कहते है यहां धर्म और राज्य दोनों स्थापन होते हैं हां तो मतलब धरमना है ना वो तो किसी का वोपद है अलग अलग पद है तो जब राजा ही चलती है कोई नया आये तो पूछो तुम अब विश्व का मालिक बन रहे हो अच्छा कोई नया आये तो पूछो परमपिता परमात्मा से तुमारा क्या संबंद है कहेंगे बाबा है बाबा स्वर्ग स्थापन करते है और रावन नर्क बनाते हैं, जिसने स्वर्ग बनाया उसकी पूजा करते हैं, अच्छा जिसने नर्क बनाया उसको जलाते हैं, क्योंकि नर्क में मनुश्य काम चीता पर जलते हैं, तो गुस्से में आकर रावन को जलाते हैं, परुंतु रावन जलता ही नहीं है, सिर्फ कहते परंपरा से चला आता है परंतु परंपर का अड़ती नहीं जानते दुश्मन की एफिजी जलाते अच्छा रावन को भला क्यों जलाते हो क्यों कि रावन को क्यों जलाते हो बहुत अच्छा कॉश्चांस मीनिंग तो सबके राइट होंगे लेकिन बाबा जो कहना चारे वो आया है हुँ रावन को क्यों जलाते हो कि जब देराएंगे जबी तो सक्तिव आएगा ना हुँ विकार नश्ट करने दे लिए विकार नश्ट करने दे लिए विकार नश्ट आच्छा बड़े लॉजिकल अंसर है देखो बाबा क्या कहते है सिंपल है क्योंकि रावन तुम को जलाता है कि आम को जलाता है क्रोध जलाता है मो जलाता है जलाते हां डेवियों को तो तो पवित्रफी गरें समझ में आयां ठीक है गुलाब भाई रावन हम को जलाता है इसलिए हम आए इर्शा जलाती है इर्शा जलाती है सब कुछ जलाती है तुम रावन को जलाते हो परन्त मनुश्य कुछ भी नहीं जानते है तो वहां रावन को नहीं हम परडाइस वास WASI बनने वाप्स स्वर का वर्सा ले रहे श्राप देने वाला है रावण रावण किसको भीकार स्त्री के पाच विकार पुरुष के, सत्यूग में ये विकारी नहीं थे, सन्यासी तो बाद में आते हैं, अभी तो देवताधरम है नहीं, वो फिर से स्थापन हो रहा है, 108 की माला बन रही है, तो प्रजा भी तो चाहिए ना, जैपुर का राजा एक था, प्रजा कितनी थी, अभी माला तो बनती है, प्रजा भी चाहिए, जो यहां बच्चे बनकर फिर चले जाते हैं, पहले बच्चे थे, अच्छा खासा पुरुषारत कर रहे हैं, फिर ज्यान छोड़ दिया, वो फिर, प्रजा कितनी तो बाबा केते हैं, वो हलकी प्रजा में आ जाते, देगा त अच्छे तो थे, कुछ तो किया था, तो वो फिर, हलकी प्रजा में आ जाते हैं, कहते हैं, ग्रहस्त वेवार में रहते हैं, जीवन मुक्ती चाहिए, जीवन मुक्त तो एक नहीं होंगे, पूरा घराना चाहिए, अश्टा वक्र गीता में लिखाए, सेकेंड में जीवन अच्छा यह तो हैं, लेकिन कैसे मिली, राजा जनक के लिए बुलते हैं, वह नहीं जानते, आदि सनातन देवी देटा धरम बहुत सुक देने वाला है, जबकि राजा ही मिल रही है, तो फिर हम क्यों न हम श्रीमत पर चले, क्यों न कमल फूल समान बने, राजा ही मिल रही है तो क्या लगता है श्रीमत पर चलने के लिए अच्छा ही तो है ना श्रीमत पर चलना हमारे लिए तन के लिए फाइदा मन के लिए फाइदा धन के लिए फाइदा फिजूल खर्च स्टॉप हो जाता है वैसे पैसा दिखने लग जाता है और संबंदों के लिए फाइदा नहीं है संकल्पों के लिए फाइदा श्वास के लिए फाइदा तो बाबा कहते हैं तो जबकि राजाई मिल रही है तो फिर क्यों नाम श्रीमत पर चले लोग देखो बड़ी- स्टॉड़ी स्टॉड़ी करते हैं आखे वो प्रोफेशनल स्टॉड़ी स्टॉड़ी करते तो चश्मा लग जाता है थोड़े-छोटे सी है क्यों कितनी मेहनत क्यों करते भई बाद में राजाई राजाई है बैठे-बैठे मतलब easy money हो जाएगी तो बाबा इसलिए कहते है जब राजाई मिल रही है तो फिर क्यों नाम श्रीमत पर चले थोड़ी सी मेहनत करे क्यों नाम कमल फूल समान बने तुम ब्रामन हो ना तो शंक चक्र गदा पदम तुमारे पास है मनुशित दीपमाला पर सिर्फ एक दिन नया कपड़ा पेंते हैं मंदिरों में जाते सिक् पिछे पीछे और क्रिश्न थो प्रालब्ध है बक्चा है अभी तो जलाएंगे ना दिया तो अभी जगा ना आत्मा का दिया भी जला है इसलिए डिपमाली में नए कपड़े पहनते हैं और क्रिश्न तो फिर हमारा वं प्रालप्ध वाला जन्म हो गया प्रिंस है लेकिन जन्म के समय पूरी स्थिती तो नहीं नहीं होती है ना हल चल रहती है पूरी तो मतलब संगम युग का ही लास्ट समय चल रहा होता है सत्यूग ने शुरू होता है इसलिए सी कृष्ण जनमाश्पी पर नहीं कपड़े नहीं पहते है हलांकि बहुत अच्छे से सेलिब्रेट किया जा रहा है दिपावली के दिन नहीं कपड़े पहते है कितने अच्छे राज है न आच दिपावली के है उसमें तो व्रत रखते दिपावली मतलब जोरदार मिष्ठान खाना कितना अलग है तो अवरीटिंग न्यू खाना पीना भी कोई रिस्ट्रिक्शन व्रत जनरली तो नहीं खात वो सब है उस दिन दुकांदार अपना पुराना खाता खतम कर नया खाता शुरू करते तुम भी अब पुराना खाता खतम कर नया शुरू करते तुम भी अब पुराना खाता खतम कर नया शुरू करते तुम भी अब पुराना खाता खतम कर नया जी भव, भिष्नु मद्धि में है न, मध्या जी भव माना, बाप ब्रह्मा द्वारा विष्नु पुरी स्थापन करते है, स्वर की यादगार, तो पुरानी दुनिया विनाष हो जाती है, तो शीबाबा कल्यू के अंत में आते, फिर सत्यू के आदी होती है लिखा भी है कि ब्रह्मा द्वारा स्थापना ब्रह्मा तो प्रजा पिता है न तो तुम किसके बच्चे हो तुम किसके बच्चे हो शिव के हो या ब्रह्मा के बच्चे हो एक आंसर दो फिर stick रहो इस पर जिए नहीं कभी यह वह कभी शिव के बच्चे कितने हैं इक बताओ शिव के बच्चे ब्रह्मा के बच्चे कितने हैं एक यह जो हाथ नहीं उठाते वह किसमें बाबा के तो सभी बच्चे है जो भी correct answer हो जाएगा उसमें बाबा क्या कहते हैं बाबा क्या कहते हैं देखो बही तुम हो दोनों के बच्चे हैं बही मात-पिता है न तो ऐसे क्यों पहले भम्मा जी के बच्चे बनेंगे तभी तो शिव बाबा के बच्चे बनेंगे कहते भी है तुम मात-पिता मतलब आंसर एक बतो इन दोनों में से एक नहीं बोला अच्छा यह था हमने यह कहां कि एक आंसर बताओ दो दो आंसर नहीं बताओ तो अच्छा यह मानने में कहते भी है तुम मात-पिता कॉस्चन क्लियर नहीं था कहते भी है तुम मात-पिता बरोबर प्रैक्टिकल में मात-पिता अब है पढ़ाई पढ़कर फिर वर्षा पा रहे हो फिर रावन आकर दुखी बनाते दुख भी दिरे-दिरे बढ़ता विश्य सागर्य अकल्यूग है सत्यूग शीर सागर्यूग को शीर सागर्य में बताते की Wes 그 बर्भर पूरता की निशानी है जानते ओं कल हम स्वेर में थे अब नर्प में है फिर कल में होंगे कल क्यों कहते है क्योंकि रात के बाद दिन आता है कोई आये तो पूछो यह आश्रम किसका है नाम सुना है प्रजा-पिता-ब्रह्मा हमीं पूछ रहे हैं उनक बाप से ही वर्षा मिलेगा, बाप कहते हैं कि धन्दा भल करो twenties बाबा को याद करो क्योंकि उनसे वर्षा मिलता है यह भीती है ना, और जगह भीती नहीं होती है, मतलब यह हमारा target भी है, भीती, मतलब एक लक्षे होता है, school में भी भीती होती है, तभी कहते है कि student life is the best life, यह बेहत की पड़ाई है, बेहत की history geography को तुम जानते हो, स्कूलों में जाकर बताओ, school में बताओ भी, programs करो, कि बेहत की history geography क्या है, वैसे ही बहुत important chapter है, क्योंकि नहीं तो बच्चों के mind में impression क्या है, दुनिया में हमेशा लडाईया ही होती है, history को पढ़कर, कभी उनको एक अच्छी दुनिया भी थी, history ती यह पता ही नहीं, वो प्रोजेक्ट है, मतलब ये वाला जो बाबा कहने का भाव है, कि इस तरह के स्रश्टी चक्र के बारे में बताओ, उनको कहना है कि आप तो हद की history जोग्रफी पढ़ाते हो, हम आपको लक्ष्मि नारेन की बेहत की history जोग्रफी बताएं। क्योंकि एक तो वैसे भी इतिहास में लड़ाई आदी है, उसके बाद फिर जो भी इवन शास्त्र आदी भी जो बताया है, उसमें भी लड़ाई आई बताया है हमेशा। कोई भी शास्त्र बिना लड़ाई वाला बताया है नहीं, है कोई शास्त्र? है सुमन में नहीं है देखा, सब लड़ाई वाले हैं। तो इसलिए एक बच्चों के मन में जो impression भी हो रहा है, वो यह ही हो रहा है। तो आगे चल तुमको कॉलेजों में भी निमंतरन मिलेंगे, यह है इश्वर यह विश्व विद्याले, वो है स्प्रिच्वल फादर, तो रूहों को स्प्रिच्वल नॉलेज देते हैं, निराकार साकार में आकर सुनाते हैं, सी कृष्ण की तो इसमें कोई बात ही नहीं है किसी बात को समझती नहीं है, सूत मुझा हुआ है, स्वतंत्र होना चाते, पर उन्तु जगडा बढ़ता ही जाता है, कहते फ्रिडम चाहिए, सच्ची सच्ची फ्रिडम तुमको रावन से मिलती है, रावन से, भालतवासी समझते कि हमने क्रिश्चन से फ्रिडम पाई, सच समय कौन सी फ्रिडम की डेफिनेशन है, जिस समय मेरा मन मेरे according चले, यह पूरा फ्रिडम की डेफिनेशन है, उसको, तो बावक केते हैं, सच्ची सच्ची फ्रिडम रावन से है, आगे चल तुमको कौलेजों में, कौलेजों में भी निमंत्रन मिलेंगे, यह इश्वरी वि spiritual father तो रूहों को spiritual knowledge देते हैं निराकार साकार में आकर सुनाते हैं सीख कृष्णी की तो इसमें कोई बात ही नहीं है किसी बात को समझते ही नहीं है freedom तुमको मिलती है independent राज़ाई गीच सुनाना कि तुम मिले तो धर्ती आस्मान सागर सब हमारा हो जाथा क्या गीच था? तुम्हें पाके हमने जहां पा लिया है तुम्हें पाके हमने जहां पा लिया जमी तो जमी आस्मा पा लिया उसमें हदे है है नहीं अच्छा मिठे मिठे पाच हजार वर्ष बाद फिर से मिले हुए वर्षा पाने वाले बच्चो प्रती, मात पिता, बाब दादा का याद प्यार, गुड मोरिंग, रुआनी बाब की, रुआनी बच्चो को नमसे, रुआनी बच्चो की, रुआनी बाब दादा, मात प्रती, रुआनी बाब की, रुआनी बाब की, रुआन मात पिता को पुरा फॉलो कर पढ़ाई में उच्पद पाना है। इस दुनिया में कोई भी शौक नहीं रखना है। वनवास में रहना है। इस दुनिया में कोई भी शौक नहीं रखना है। वनवास में रहना है। इन आखों से जो कुछ दिखाई देता है। उसे देखते होई भी नहीं देखना है। पूरा नश्ट मोहा बनना है। पूरा नश्ट मोहा बनना है। संगम पर कुछ भी वेस्ट नहीं करना है। संगम पर कुछ भी वेस्ट नहीं करना है। अच्छा वरदान हैं। अपने ओक्यूपेशन की स्मृत्ती से सेवा का फल और बल प्राप्त करने वाले विश्व कल्यानकारी भव। कोई भी काम करते अपना ओक्यूपेशन कभी नहीं भूलो। जैसे पांडवों ने गुप्त वेश में नौकरी की। लेकिन नशा विजय का था एक साल अज्यात्वार। ऐसे आप भल गवर्मेंट सर्वंटों नौकरी करते हो। लेकिन नशा रहे कि मैं विश्व कल्यानकारी। तो इस स्मृत्ती से स्वतर समर्थ रहेंगे। और सदा सेवा भाव होने के कारण सेवा का फल और बल मिलता रहेगा। गाया हुआ है भावना का फल मिलता है। तो आपकी सेवा भावना अनेक आत्मों को शांति शक्ति का फल देगे। सेवा का फल और बल राप्त हो, तो ये है सेवा का फल, सेवा का फल भी और सेवा से बल भी, तो चाहे सिंपल हो लेकिन फिलिंग हो, काम बेशक साधारण हो, स्थिति बड़ी महान, संकल्प महान, चाहे कुछ भी काम करें, और वो संकल्प महान ही हमारा स्टेटस महान फिक्स क मतलब आप गुपत हो न आप जिसे जॉ बर करने वाले हों तो पर है अंदर कौन थे उनancedar को पता था क्यों कौन एंन जहां जॉब करते थे उनको नहीं पता था कि ये वह ही उसके राजा मतल Blissी जिन भी राजा के पांडू के पुत्र हैं वह नहीं पता था 대해 क्योंकि उनको नशात हा कि बस एक स्लोगन है Godly स्चुरेंड स्वरूप सदास्म्रति में रहे तो माया आ नहीं सकती Godli स्चुरेंड स्वरूप सदास्म्रति में रहे तो माया आनुं सकती अब एक तेशारे हैं, कोई मांगे या नहीं मांगे, दाता कभी यह नहीं देखता कि यह मांगे तो दे, रहम दिल का चल रहा है ना, कोई मांगे या नहीं मांगे, अखुट महादानी, महादाता स्वयमी देता है, तो समय अनुसार हर समय दातापन की स्वयम्रती को बढ़ाओ, स्वयम्रती के प्रतिवा, सर्व के प्रतिदातापन का भाव, वसनेह, इमर्ज रूप में दिखाए दे, कोई कैसा भी हो, देखो बहुत अच्छा हूंवक आज क करेंगे इसके उपर, कोई कैसा भी हो, क्या भी हो, मुझे देना है, सदा बेहत की वरत्तियो, सदा संपन, सदा भरपूर रहो, देने वाला बनो, कोई मांगे, दो कॉलिटीज बता है आज, कोई मांगे, न मांगे, तो भी देते जाओ, और कोई कैसा भी हो, तो भी देते ज दोनों समय देते जाओं आच्छाच करेंगे वो युम बगाच्छ